हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? सभी को राधे राधे। आज हम आपको बताने वाले हैं सोहन नाम का मतलब क्या होता है, इनकी राशि क्या होती है, इनकी पर्सनालिटी क्या होती है, फुल डिटेल्स बताने वाले हैं। पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए क्योंकि यह वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है। यदि आपको भी किसी भी नाम के बारे में जानना हो तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सोहन नाम का मतलब होता है बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा, और इस नाम के लोग बहुत ही लोकप्रिय होते हैं, अच्छे माने जाते हैं। सोहन नाम के लोगों की राशि कुंभ राशि होते हैं। भगवान शनिदेव और हनुमान जी को कुंभ राशि का आराध्य देव माना जाता है। कुंभ राशि के सोहन नाम के लड़कों में उत्तेजना की कमी होती है। इस राशि के सोहन नाम के लड़के बुद्धिमान, ऊर्जावान, प्रतिभाशाली होते हैं। इन्हें दोस्ती करना बहुत ही अच्छा लगता है। अगर इनके लकी नंबर की बात की जाए तो लकी नंबर होता है आठ, और आठ अंक वाले सोहन नाम के लड़के बहुत ही किस्मत वाले होते हैं। इन्हें कोई भी परेशानी नहीं आती है, इन्हें धन की कोई कमी नहीं होती है। ये लोग धन को संचय करना बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। ये लोग अपना नियम खुद बनाते हैं। इन लोगों को संगीत में काफी दिलचस्पी होती है। ये सफलता प्राप्त करने के लिए खुद परिश्रम करते हैं। भाग्य के भरोसे रहना पसंद नहीं होता है। ये दयालु स्वभाव के होते हैं। अपने जीवन में सफलता थोड़ी देरी से मिलती है इनको, लेकिन जरूर मिलती है। अगर इनकी पर्सनालिटी की बात की जाए तो सोहन नाम के लोग नर्म दिल के होते हैं, बहुत ही संयमित होते हैं, काफी समझदार होते हैं। इन्हें अपनी बुद्धिमानी पर गर्व होता है। इस राशि वाले लोगों के स्वभाव को समझना थोड़ा मुश्किल होता है। सामाजिक होने के बावजूद सोहन नाम के लोग दोस्त चुनते समय सावधान रहते हैं। सहानुभूति इसमें बहुत होती है और ये हमेशा जरूरतमंद की मदद भी करते हैं। अगर इनके शुभ रंग की बात की जाए तो शुभ रंग होता है हल्का नीला, बैगनी, लाल। शुभ रत्न होता है नीलम रत्न। स्वामी ग्रह होता है शनि। और मित्र राशि की जो राशि होनी चाहिए मेष राशि और मिथुन राशि वाले लोग इस नाम के लिए अच्छे होते हैं। यही था फ्रेंड्स सोहन नाम के बारे में। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। राधे राधे।